So hi guys, welcome back to another video. तो गाइस आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे पेंसिल्स के बारे में। तो जब आप पेंसिल के बारे में थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन निकालते हो तो आपको पता चलता है कि मार्केट में बहुत सारे ब्रांड्स हैं अलग अलग प्राइस रेंज में जो कि मार्केट में बिक रही है। अब यहाँ पे कन्फ्यूज़न इतने सारे ब्रांड्स को देख के ये क्रिएट होता है कि अब जब आप एक प्राइस रेंज सेट करते हो तो आपको ये कन्फ्यूज़न होता है कि इस प्राइस रेंज में मुझे कौन सा पेंसिल लेना चाहिए। क्योंकि देखो, जब आप बिल्कुल लोअर प्राइस में जाते हो, जब एकदम बिगिनर हो, आप नॉर्मल शॉप पे गए, वहाँ से कोई पेंसिल उठा ली जो कि ज़्यादातर हंड्रेड रुपीज़ से नीचे की होती है, पचास साठ रुपये में देखने को मिलती है। वो पेंसिल्स अगर आपने ली, आप ज़्यादा पैसे खर्च भी नहीं कर रहे हो तो वहाँ ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं करते। अब हम बात करें प्रीमियम सेक्शन की, तो ऑलमोस्ट जितने भी पेंसिल्स हैं जो थाउजेंड रुपीज़ के आसपास में आती है, वो सबके लुक, एक्सपीरियंस, हर चीज़ें बढ़िया है। लेकिन सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम, सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न लोगों में जो मिड रेंज वाली सेक्शन है ना, उसमें कन्फ्यूज़न होता है, जिसमें हम सौ रुपये से पाँच सौ रुपये के बीच का बजट सेट करते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ जानने के लिए मैंने क्या किया, यहाँ पे मैं गया अमेज़ोन पे एंड यहाँ पे मैंने सर्च किया ड्राइंग पेंसिल्स। एंड सिर्फ सर्च करने से काम नहीं होगा, उसको मैंने फ़िल्टर किया एंड यहाँ पे मेरा टारगेट है कि मैं सौ रुपये से पाँच सौ रुपये के बीच के पेंसिल को टारगेट करूँ एंड उसमें कौन सा बेटर होगा सबसे ज़्यादा मार्केट में, वो मैं आपको बताने की कोशिश करूँ। तो यहाँ पे जो सबसे पहला ऑप्शन मुझे मिला वो मिला मुझे ब्रुस्टो की ड्राइंग पे पेंसिल, जो कि बारह पेंसिल का सेट आता है, थ्री थर्टी नाइन के आसपास देखने को मिल जाता है। उसके बाद मैंने थोड़ा और स्क्रॉल किया तो मुझे मिला फैबर कैस्टल नाइन थाउजेंड, जो कि छः पेंसिल मिलती हैं, आपको इस प्राइस में देखने को मिल जाता है। एंड उसके बाद थोड़ा सा मैंने और स्क्रॉल किया तो मुझे मिला डेरवेंट एकेडमी का, जो कि अगेन टू नाइन्टी नाइन की आती है, बारह पेंसिल का सेट। तो ये भी देखने में आपको अच्छी डील दिख रही होगी। एंड इसके बाद वैसे तो बहुत सारे ब्रांड्स हैं, बट जो पॉपुलर हैं, जो मार्केट में मिल जाते हैं इजली, उसकी मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ पे वरिसन का मुझे मिला जो कि थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़ की है, बट सबसे इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे थ्री सेवेंटी फाइव में आपको चौबीस पेंसिल्स मिल रही हैं। ठीक है, थोड़ा सा और मैंने स्क्रॉल किया तो मुझे देखने को मिला फैबर कैसल की गोल्ड फाइबर सीरीज़ की पेंसिल, जो कि यहाँ पे वैसे तो फोर नाइन्टी नाइन का मेंशन है, जिसके साथ पेंसिल सॉरी पेंसिल के साथ इरेजर एंड और सारी चीज़ें भी मिल रही हैं, बट ऐसे मार्केट में अगर आपको मिलता है तो साढ़े तीन सौ रुपये की वो भी देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे मैंने जब सर्च किया तो मुझे ध्यान आया कि डरवेंट की भी छः पेंसिल का सेट आता है, जो कि अगेन हमारे बजट जो मैंने सेट करा हुआ है फाइव हंड्रेड के नीचे तक, हंड्रेड से फाइव हंड्रेड वो भी उसमें इंक्लूड हो जाता है। तो ये चीज़ें जो जो पेंसिल मैंने सर्च किया जो पॉपुलर है एंड वो उसको मैंने पर्सनली यूज़ किया हुआ है, ठीक है, जो ऑलरेडी मैंने यूज़ किया हुआ उसकी मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि उसी के बारे में आपको जजमेंट दे सकता हूँ, उसी के बारे में मैं आपको बता सकता हूँ कि कौन सी पेंसिल मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से बेटर डील आपको देता है। तो यहाँ पर अगर मैं फ़िलहाल प्रेजेंट टाइम की बात करूँ तो इतने पेंसिल जो मैंने देखे उसमें से तीन सॉरी चार पेंसिल्स हैं जो मेरे पास अवेलेबल हैं। ये तीन आपको यहाँ पे दिख रहा है।
एंड एक डरवेंट की है जिस जो मेरे पास 24 पेंसिल का सेट है, तो वो भी मैं यूज़ करके देख लूँगा क्योंकि वो भी थोड़ा सा हाई प्राइस में है, 500 के आसपास, बट कंपैरिजन करके देख लेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, जितने भी पेंसिल्स मेरे पास हैं कंपेयर करने के लिए, और ये चीज़ ये पोर्शन ना वीडियो का बहुत ही ध्यान से देखना एंड खासकर सुनना। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, दो ग्रेड मैं निकाल रहा हूँ, चूँकि फैबर कैसल 9000 में एच बी के नीचे का ग्रेड का पेंसिल नहीं है, तो इसलिए मैं फेयर रखने के लिए आ, तीनों में सेम ग्रेड की पेंसिल मैं निकाल रहा हूँ, H B and four B. तो यहाँ पे मैंने तीनों पेंसिल का H B and four B मैंने यहाँ पे निकाल लिया है एंड उसको शार्पनर से अच्छे तरीके से शार्प कर लिया है चारों को, सॉरी तीनों ब्रांड को, ताकि जो कंपैरिजन है वो फेयर हो। ठीक है, ये मैंने शार्प कर लिया एंड उसके बाद जो पेपर है तो यहाँ पे मैं कंपैरिजन के लिए ब्रिस्टल पेपर यूज़ कर रहा हूँ। एंड सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि जब मैं इसको ड्रॉ करूँ, ठीक है, तो वो आप साउंड को एक्सपीरियंस करो और जज करो खुद से कि कौन सी पेंसिल आपको ज़्यादा बेटर एक्सपीरियंस दे सकती है। वो तो मैं बताऊंगा ही एट द एंड अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से, बट फिर भी साउंड को आप बहुत ध्यान से सुनना ताकि आपको पता चल जाए कि कौन कित किस तरीके का साउंड प्रोड्यूस कर रही है और उसके हिसाब से उसका आउटकम क्या आ सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर सिंपली मैंने माइक रख लिया एकदम बिल्कुल पास में ताकि एकदम क्लीन साउंड आपको सुनाई दे जब भी मैं पेंसिल को अप्लाई करूँ। ओके, तो यहाँ पे मैंने तीनों का नाम लिख लिया, जैसे फैबर कैसल का एफ, ब्रुस्टो का बी एंड वरिसन का डब्ल्यू, वो मैंने लिख लिया। एंड उसके बाद मैं यहाँ पर अप्लाई करूँगा and H B pencil apply कर रहा हूँ। ध्यान से साउंड को एक्सपीरियंस करो कि किस तरीके का साउंड प्रोड्यूस हो रहा है। ओके, तो इन तीनों के साथ में मैंने डरवेंट की भी रख ली है क्योंकि ऑब्वियसली मेरे पास 24 पेंसिल का सेट है, but same to same pencil होती है जब आप 6 पेंसिल का सेट परचेस करते हो। तो वो भी मैं थोड़ा यहाँ पे कंपेयर करके दिखा देता हूँ, साउंड आपको सुना देता हूँ कि किस तरीके का प्रोड्यूस करता है।
ओके, तो यहाँ पे मैंने ये अप्लाई कर दिया है एंड यहाँ पे सबसे ऊपर वाला पार्ट जो है वो मैंने एच बी से शेड किया है, उसके बाद कुछ लाइंस ड्रॉ करी हैं एच बी पेंसिल से एंड उसके नीचे जो है वो फोर बी पेंसिल से अप्लाई किया है। एंड साउंड आप साइड बाय साइड सुन सकते हो, ध्यान से ऑब्जर्व कर सकते हो कि किस तरीके का आउटकम आ, मिला होगा। अब यहाँ पे मैं अपनी एक्सपीरियंस बताता हूँ कि किस तरीके का आउटकम है, तो थोड़ा आपको पास से भी दिखा देता हूँ ताकि आप बेहतर चीज़ें समझ पाओ। देखो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे फैबर कैसल 9000 एंड डरवेंट की, तो इसका जो कंसिस्टेंसी है वो काफ़ी अच्छी आई है। और मैं बता दूं कि चारों को मैंने एक ही तरीके से शेड किया था, बट फिर भी इन डरवेंट से भी ज़्यादा बेहतर जो कंसिस्टेंसी है एंड स्मूथनेस जो है वो फैबर कैसल 9000 में देखने को मिलता है। बट वहीं अगर मैं बात करूं डार्कनेस की, तो डार्कनेस मुझे ब्रुस्टो में ज़्यादा अच्छी मिली है, साथ साथ कंसिस्टेंसी भी अच्छी खासी है। बट वहीं पे अगर आप बात करें वरिसन की, तो वरिसन में प्रॉब्लम क्या है कि कंसिस्टेंसी भी नहीं मिली है, डार्कनेस है अच्छी। अगर मैं बात करूं सिर्फ एच बी की तो डार्कनेस है बट कंसिस्टेंसी बिल्कुल भी नहीं है। तो इसको तो आप साइड ही कर दो। मैं अपनी पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि वरिसन एंड जो डरवेंट अकेडमी मैंने दिखाया था, जो मेरे पास अभी फ़िलहाल अवेलेबल नहीं है, वो भी मैंने यूज़ करा हुआ। ये दोनों पेंसिल्स बिल्कुल भी वैल्यू फॉर मनी नहीं है, इस इसके साइड आपको देखना ही नहीं है। तो ये दोनों मैंने साइड कर दिया। तीसरा है फैबर कैसल गोल्ड फाइबर। अब ये वाली पेंसिल अच्छी है बट मुझे लगता है कि थोड़ी सी एक्सपेंसिव साइड में है, क्योंकि फैबर कैसल 9000 उससे ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। बट अगर आप उसको परचेस करते हो, अगर आपको मिल जाता है, तो ऐसा नहीं है कि आप आपको वैल्यू फॉर मनी नहीं मिलेगी। अच्छी पेंसिल्स हैं, काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस है, कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी मिलती है, वुड की क्वालिटी बहुत अच्छी है, बट थोड़ा सा हायर प्राइस के साइड है, इसलिए मैं उसको भी कंसिडर नहीं करता हूँ। तो बचता है ये तीन, Brustro, Faber Castell 9000 and Derwent. And Derwent के भी को भी आप देखो तो छः पेंसिल आपको पाँच सौ रुपये में देखने को मिलता है। एंड वो भी अगर आप इन दोनों बाकी दोनों से कंपेयर करो तो थोड़ा सा एक्सपेंसिव साइड में है, बट लुक एंड वुड की क्वालिटी, लेड की क्वालिटी डरवेंट में भी काफ़ी अच्छी है। बट यहाँ पर हम थोड़ा सा क्रॉस कटिंग कर रहे हैं, मतलब कॉस्ट कटिंग कर रहे हैं, ताकि हम तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास में एक अच्छी डील निकाल सकें। तो डरवेंट को भी मैं थोड़ा सा साइड रखता हूँ, ऑल्दो ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी के, प्रीमियम क्वालिटी के पेंसिल्स हैं, बट फिर भी थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा है। 500 अगर आपके पास है, 500 या फिर उससे ऊपर, तो आप चेकआउट कर सकते हो। अगर आप 500 से थोड़ा सा ऊपर जाते हो तो आपको स्टेडलर की भी छः पेंसिल का सेट देखने को मिल जाता है, जो कि अगेन एक अच्छी डील है। बट हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तीन तीन सौ चार सौ के आसपास। एंड इसमें दो पेंसिल्स के बीच में काफ़ी अच्छी कंपटीशन होती है, Faber Castell 9000 and Brustro. And यहाँ पे मैं आपको बता दूँ देखो दोनों की एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस हैं जो कि मैं आपको बता देता हूँ। अगर मैं बात करूँ फैबर कैसल 9000 के, तो यहाँ पे एडवांटेज की अगर मैं बात करूँ तो इस प्राइस रेंज में, लिटरली मैं बता रहा हूँ, इस प्राइस रेंज में इतनी अच्छी लुक जो इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता है, बट फिर भी जब आप उसको होल्ड करते हो बहुत ही प्रीमियम सी फील देती है। एंड उसके साथ साथ जो स्मूथनेस है, और जब आप इसको ब्लेंड करते हो तो जिस तरीके से ये ब्लेंड होता है वो इस प्राइस रेंज में कोई नहीं दे रहा। बट प्रॉब्लम क्या है इसके साथ? प्रॉब्लम ये है कि डार्कनेस आपको नहीं मिलेगी। अगर आप डार्क टोन बनाना चाह रहे हो फिर फैबर कैसल 9000 में आपको प्रॉब्लम होगी, क्योंकि यहाँ पे आपको सिक्स बी तक ही मिलता है जो कि इतना ज़्यादा डार्क नहीं है। बट वहीं पे अगर मैं बात करूँ ब्रुस्टो की, तो ब्रुस्टो में डार्कनेस काफ़ी अच्छी, आपको डार्कनेस में बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, टेन बी तक आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो डार्कनेस में बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा सा अगर कंपेयर करोगे फैबर कैसल 9000 से तो इसकी स्मूथनेस एंड कंसिस्टेंसी इतनी नहीं है। एंड साउंड में भी आपने एक्सपीरियंस किया होगा कि कहीं कहीं ये फंसता है, इसके पार्टिकल्स थोड़े से फंस जाते हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा एक्सपीरियंस हल्का सा डाउन हो जाता है, आपको उतना प्रीमियम फील नहीं होता। बट साढ़े तीन सौ रुपये में अगेन ये भी काफ़ी अच्छा डील है। तो बस गाइस आज के वीडियो में इतना ही। एंड अगर आप मेरे जो भी मैंने बताया उससे अगर आप एग्री करते हो तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, एंड अगर आप डिसएग्री कर सकते हो तो अपने ओपिनियंस भी आप लिख सकते हो। एंड कोई पेंसिल अगर रह गया है इस प्राइस रेंज में जो आपको लगता है कि इसको इंक्लूड करना चाहिए था, तो वो भी आप मुझे बता सकते हो, ताकि नेक्स्ट टाइम अगर मैं इस तरीके का वीडियो बनाऊँ तो मेरे पास और ऑप्शंस हो और, और भी अच्छे तरीके से मैं आपको जज करके बता सकूँ। तो आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।